नमस्कार, मैं हूं इंद्रमोहन। इस देश में सरकारें आई गई, कोई अपने साथी दलों की बातें मान रहा था तो कोई किसी परिवार का, लेकिन देश में अब जो सरकार है उसके लिए देश सर्वोपरि है। PM Modi हर बार कहते हैं कि उनके लिए देश सर्वोपरि है और ये उन्होंने साबित कर दिया है। नागरिकता संशोधन बिल, धारा 370, ट्रिपल तलाक और Ayodhya विवाद जैसे तमाम विवादों का हल कर दिया। सब ये कहते थे कि यह संभव नहीं है, लेकिन PM Modi और Amit Shah की जोड़ी ने इसे संभव कर दिया। पीएम नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बीजेपी जब दूसरी बार सत्ता में आई तो इस बार Amit Shah ने खुद गृह मंत्रालय संभाला। किसी ने यह नहीं सोचा होगा कि सिर्फ 6 महीनों के अंदर में ही PM Modi के नेतृत्व में गृह मंत्री Amit Shah इस तरह से लगातार बिल पास करवाएंगे। शाह और मोदी की जोड़ी ने उन असंभव से लगने वाले हर उस मुद्दे को संभव कर दिया जिसके लिए कहा जाता था कि ये तो हो ही नहीं सकता है। इसकी शुरुआत Amit Shah ने PM Modi के नेतृत्व में अनुच्छेद 370 पर बहस और फिर उसे संसद में पेश करने से की। इन दोनों की जोड़ी ने ना सिर्फ वर्षों से विवादित इस मुद्दे को संसद में पेश किया बल्कि पारित भी कराया और उसे शांतिपूर्ण तरीके से इंप्लीमेंट भी करा दिया।
साहब हसनान साहब ने कहा कि 370 है, 370 है, 370। मैं मानता हूं हसनान साहब 370 है, मगर आगे अस्थाई शब्द आप भूल गए हैं। ये अस्थाई है, परमानेंट नहीं है। अस्थाई शब्द आप भूल गए हैं और या तो जानबूझकर पढ़ते नहीं हैं। 370 हमारे संविधान का अस्थाई मुद्दा है, ये याद रखिएगा। और शेख अब्दुल्ला साहब की सहमति से ही हुआ है, शेख अब्दुल्ला साहब की सहमति से ही हुआ है। आपने कहा कि अप्रोच में परिवर्तन, मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूं सदन के माध्यम से, माननीय प्रधानमंत्री जी, हमारी सरकार या मेरे अप्रोच के अंदर कोई परिवर्तन नहीं है। हमारा अप्रोच पहले भी वो था, आज भी वो है, आगे भी ये रहेगा। भारत को सुरक्षित, समृद्ध, संस्कृत और शिक्षित बनाने का अप्रोच जस का तस हमारा पड़ा है, कोई परिवर्तन नहीं।
इतिहास की इस गलती को 72 वर्षों तक किसी ने आंख उठाकर देखने की भी कोशिश नहीं की। अनुच्छेद 370 हटाना तो दूर की बात, इसे संविधान में बनाए रखने के लिए कई तिकड़म लगाए गए थे। नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी जैसी पार्टियों के लिए तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 370 आम लोगों के बीच भ्रम पैदा करने का एक सहारा बन चुका था, जिससे वो लोगों को गुमराह कर बार बार सत्ता में आते रहे। कांग्रेस भी आराम से इनका ही साथ देती रही, क्योंकि यह सब किया धरा ही उन्हीं का था।
Modi Shah के आने से पहले जब भी बीजेपी ने 370 का मामला उठाया, तब कांग्रेस और उसके चाटुकार मीडिया कर्मियों ने मामले को इस तरीके से तोड़ मरोड़ कर जनता के सामने रखा कि सभी को यह लगने लगा कि बीजेपी 370 के बारे में बात कर गुनाह कर रही है। सभी यही दावा करते थे कि अनुच्छेद 370 को हटाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। कई नेताओं ने ऑन रिकॉर्ड इसे ना हटाने का दावा किया था और बीजेपी को खुली चुनौती दी थी कि दम हो तो कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाकर दिखाए। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला ने तो यहां तक दावा कर दिया था कि जम्मू कश्मीर और भारत के बीच जो भी रिश्ता या लिंक है वह केवल अनुच्छेद 370 के आधार पर है। अगर इसे हटाया गया तो फिर जम्मू कश्मीर भारत का हिस्सा नहीं रहेगा। उनका यह ट्वीट आज भी मौजूद है, लेकिन Amit Shah ने बिना एक गोली चलाए कश्मीर में शांति बहाल कर रखी है।
संकल्प प्रस्तुत करता हूं कि ये सदन अनुच्छेद 370(3) के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति द्वारा जारी की जाने वाली निम्नलिखित अधिसूचनाओं की सिफारिश करता है। संविधान के अनुच्छेद 370(3) के अंतर्गत भारत के संविधान के अनुच्छेद 370 के खंड 1 के साथ पठित अनुच्छेद 370 के खंड 3 द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए राष्ट्रपति संसद की सिफारिश पर यह घोषणा करते हैं कि यह दिनांक जिस दिन भारत के राष्ट्रपति द्वारा इस घोषणा पर हस्ताक्षर किए जाएंगे और इसे सरकारी गैजेट में प्रकाशित किया जाएगा, उस दिन से अनुच्छेद 370 के सभी खंड लागू नहीं होंगे, सिवाय खंड 1 के नामक तदनुसार पढ़ा जाएगा। संविधान के समय समय पर संशोधित सभी उपबंध बिना किसी संशोधन और अपवाद के जम्मू और कश्मीर राज्य पर लागू होंगे। इस बात के सिवा अनुच्छेद 152 अथवा अनुच्छेद 301 में निहित किसी अपवाद अथवा इस संविधान के किसी अन्य अनुच्छेद अथवा जम्मू और कश्मीर संविधान के किसी अन्य उपबंध अथवा कोई कानूनी दस्तावेज, निर्णय, अध्यादेश, उपनियम, नियम, विनिमय, अधिसूचना, रीति रिवाज अथवा भारत के भूभाग में कानून के प्रवर्तन अथवा कोई अन्य लिखित संधि अथवा समझौते जैसे अनुच्छेद 363 के अंतर्गत परिकल्पित हो, अन्यथा न हो।
माननीय सभापति महोदय, मैं संकल्प प्रस्तुत करता हूं कि यह सभा भारत के राष्ट्रपति की दिनांक 19 दिसंबर 2019 की उद्घोषणा के अनुरूप जम्मू और कश्मीर की राज्य की विधायी शक्तियां इस सदन में निहित होने एवं राष्ट्रपति द्वारा भारत के संविधान अनुच्छेद 3 के प्रावधान के अंतर्गत जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन विधेयक, जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 को सदन के सम्मुख विचार के लिए संदर्भित करने पर यह सदन जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 को स्वीकार करे और इसको व्यक्त करे। महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं कि जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 को पुनर्स्थापित करने की अनुमति दी जाए। महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं कि जम्मू और कश्मीर आरक्षण अधिनियम 2004 और संशोधन करने वाले विधेयक को पुनर्स्थापित करने की परमिशन दी जाए।
इसके बाद बारी आती है Ram Mandir की। Ram Mandir का मामला हालांकि सुप्रीम कोर्ट के अधीन था, लेकिन कानून व्यवस्था तो सरकार के जिम्मे ही थी। Ayodhya मामले को भी असंभव मान लिया गया था और यह कहा जा रहा था कि इसका अब कुछ नहीं हो सकता है और हिंदुओं को अपनी जमीन छोड़नी पड़ेगी, नहीं तो फिर बंटवारा किया जाएगा। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने भी यह निर्णय कर लिया था कि अब बहुत हो चुका है, इस पर फैसला हो जाना चाहिए। सर्वोच्च न्यायालय ने रोज सुनवाई करने का निर्णय लिया और अंततः फैसला हिंदुओं के पक्ष में आया। हालांकि कयास ये भी लगाए जा रहे थे कि फैसला आने पर दंगा भड़क सकता है, लेकिन सरकार ने जमीनी स्तर पर भी इतनी सजगता दिखाई कि कहीं से भी कोई अनहोनी की खबर नहीं आई। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से दोनों ही समुदाय बेहद खुश दिखे। इसके बाद PM Modi Amit Shah के सामने नागरिकता संशोधन बिल लागू करने का चैलेंज था, लेकिन Amit Shah रिस्क लेने से डरते नहीं। नागरिकता संशोधन बिल के बारे में बात चल रही थी तो विपक्षी दल और एलिट पत्रकार यही रायता फैला रहे थे कि मोदी सरकार गलत कर रही है, लेकिन यही लोग उस वक्त अपने मुंह पर पट्टी बांधकर चुप हो जाते हैं जब Pakistan, Bangladesh और Afghanistan के हिंदुओं के साथ वहां की सरकार और बहुसंख्यक जनता दुर्व्यवहार करती है। तब ये उन इस्लामिक दंगाइयों पर चुप्पी साध लेते हैं। लेकिन जब यही काम सरकार संवैधानिक तरीके से करने लगी तो इन लिबरलों को भारत Pakistan बनते हुए नजर आ रहा है।
ये कहने लगे कि यह बिल मुस्लिम विरोधी है और इससे दंगे भड़क सकते हैं। हालांकि ऐसा कुछ नहीं हुआ और Modi Shah की जोड़ी ने इस असंभव को भी संभव कर दिखाया है। यह इन दोनों का करिश्मा ही है जो जनता ने 303 का आंकड़ा इन्हें दिया और फिर इन दोनों ने एक बेहतरीन साझेदारी करते हुए देश की दशा और दिशा दोनों को बदलने के लिए लगातार काम कर रहे हैं। जब इस बार लोकसभा चुनाव में बीजेपी अध्यक्ष Amit Shah के नेतृत्व में 300 से अधिक सीटें मिली तो यह स्पष्ट हो गया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के टक्कर में कोई नहीं है। उस समय यह आस लगाई जा रही थी कि इस बार पहले से अधिक करिश्मा होगा। प्रधानमंत्री ने भी सभी की उम्मीदों के अनुरूप गृह मंत्रालय Amit Shah को सौंप दिया। गृह मंत्रालय संभालने के बाद महज 3 महीनों में ही Amit Shah ने वह सब कुछ कर दिखाया जिसके लिए लोग असंभव शब्द का प्रयोग करते थे। प्रधानमंत्री मोदी पहले कार्यकाल में ही इतने निर्णायक थे, लेकिन उस समय होने वाले इन बदलावों की नींव रखी जा रही थी और जब वह दूसरे कार्यकाल में प्रचंड बहुमत के साथ आए तो फिर मोदी और शाह ने मिलकर इन सभी असंभव और अनहोनी की संज्ञा से अलंकृत किए जा चुके मामले को सुलझाकर देश को एक नए दौर में प्रवेश कराया। जहां एक और देश की जड़ें सनातन धर्म से जुड़ रही हैं, तो वहीं दूसरी ओर हम मंगल और चांद की ऊंचाई को भी छू रहे हैं।